मेरे प्रिय विद्यार्थियों और दर्शकों, हार्दिक स्वागत। कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आपकी पढ़ाई पुनः ट्रैक पे लौट रही होगी और आपने अपनी पढ़ाई को फिर से शुरू कर दिया होगा। हमारी ये ब्रह्मास्त्र टेस्ट सीरीज़ जो चल रही है, मुझे पूरी उम्मीद है आप इससे काफ़ी लाभान्वित भी हुए होंगे। और त्योहारों के मौसम में मैंने लगातार कोशिश की कि आपके साथ संपर्क में जुड़ा रहूँ और आपको इससे काफ़ी लाभ हुआ होगा। सबसे पहला काम ये करिए कि फटाफट सब लोग क्लास में आइए, कॉपी पेन लेकर बैठिए, रेडी होइए और उन चुनिंदा प्रश्नों पर हम लोग एक बार पुनः जल्दी से दृष्टिपात करते हैं। और हम लोग आज की टेस्ट सीरीज़ की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप देख पा रहे हैं, पहला प्रश्न आपके सामने है, पढ़िए। प्रभास एवं आदि वराह जैसी उपाधियां धारण करने वाला शासक कौन था? जल्दी से जवाब दीजिए। प्रभास एवं आदि वराह जैसी उपाधियां धारण करने वाला शासक कौन था? चार विकल्प हैं आपके पास। परमार शासक भोज, प्रतिहार शासक महेंद्रपाल प्रथम, चंदेल शासक कीर्तिवर्मन प्रथम और प्रतिहार शासक मिहिर भोज। और अगर आपने जल्दबाजी करी है तो ये प्रश्न गलत हो सकता है और मैं आपको बता रहा हूँ इस प्रश्न का सही जवाब है प्रतिहार शासक मिहिर भोज। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, जल्दबाजी में आप इस प्रश्न को गलत कर सकते हैं और इसमें आप चुन लेंगे जल्दबाजी में परमार शासक भोज, जबकि भोज यहाँ पर भी है और ये है मिहिर भोज। प्रभास एवं आदि वराह की उपाधियां धारण करने वाला शासक मिहिर भोज है, ध्यान रखिएगा। और परमार शासक की कई उपाधियां हैं और इस समय यहाँ पर आपको केवल मिहिर भोज पर फोकस करना चाहिए। इसकी बहुत सारी पुस्तकें हैं, बहुत सारी किताबें लिखी इसने, तो फिलहाल कभी नेक्स्ट पेपर में हम लोग फोकस करेंगे परमार शासक भोज पर। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। प्रश्न संख्या दो दक्षिण भारत से है और कह रहा है तमिल पुस्तक ई रामावतारम की रचना किसने की? तमिल पुस्तक ई रामावतारम की रचना किसने की? चार विकल्प हैं, शकिलार हैं, नाम्बी आंडार नाम्बी हैं, पेरुंदेवनार हैं और कंबन हैं। पेरुंदेवनार हैं और कंबन हैं।
जवाब दे पाएंगे, बड़ा सरल सा प्रश्न है, जल्दबाजी में गलत मत करिएगा। और ये हैं कंबन, ठीक है, ये हैं कंबन। और बेसिकली मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो ई रामावतारम पुस्तक है ना, ये रामायण का तमिल संस्करण है। कंबन ने ही तैयार किया है, रामायण का ये तमिल संस्करण है। तमिल रामायण वो कहलाती है ई रामावतारम। ये बात क्लियर हुई? कंबन। दो तीन बातें कहें तो आप मैं और डिस्कस कर दूं, बड़ी ज़बरदस्त बातें हैं। पहले तो यहाँ पर आप पेरुंदेवनार को देख पा रहे हैं, तो ये भी याद रखिएगा, तमिल महाभारत पेरुंदेवनार, तमिल महाभारत पेरुंदेवनार, ये बात भी क्लियर हो रही है। हमेशा यहाँ से प्रश्न आए हैं, गलत नहीं होना चाहिए, तमिल महाभारत और तमिल रामायण। और एक बात ये भी यहाँ पर आप याद रखिएगा, तमिल के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं आप बताएंगे क्या? कभी-कभी ऐसे भी आया है कि इसमें कौन शामिल है और कौन शामिल नहीं है तमिल के त्रिरत्नों में। तो तमिल के त्रिरत्नों में पहला नाम तो यहाँ पर लिखा ही हुआ है और वो है कंबन, दूसरे हैं ओटकुट्टन और तीसरे हैं पुगलेनिद। पुगलेनिद। विनम्र अनुरोध है, ये सारे प्रश्न अक्सर करके परीक्षा भवन में विद्यार्थियों के लिए दिक्कत करते हैं। इसको कई कई बार आप रिवाइज करिए। छात्र कहते हैं सर भूल रहे हैं, तो भूल रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप पढ़ रहे हैं। याद रखने के लिए भूलना स्वाभाविक प्रक्रिया है, इस बात को याद रखिए। तो तमिल के त्रिरत्न हो गए कंबन, ओटकुट्टन और पुगलेनित। कन्नड़ के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं? कन्नड़ भाषा के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं? तो आपको यहाँ भी जवाब पता ही है, और उनमें है पंप है एक, दूसरे पोन्न है और तीसरे रन है। पंप, पोन्न, रन, ये कन्नड़ भाषा के त्रिरत्न हैं। कंबन, ओटकुट्टन और पुगलेनिद ये तमिल भाषा के त्रिरत्न हैं। कंबन की पुस्तक ईरामावतारम या रामायण का तमिल संस्करण, पेरुंदेवनार महाभारत का तमिल संस्करण। और एक बात बस केवल और डिस्कस करूंगा, महाभारत का तेलुगु संस्करण। तो इसमें ध्यान रखिएगा, जो पहला संस्करण एक अलग है वो है येरा प्रगदा का, और जो दूसरा संस्करण है वो नन्नाया एवं तिक्काना है। दो लोग हैं इसमें, दोनों भाई हैं। तिक्काना ने इस संस्करण को पूरा किया है। तो I think ये भी आपको पता चल रहा है, तमिल महाभारत और तेलुगु महाभारत, कम से कम इतना याद रखिए। और बहुत सारे संस्करण हैं, अगले टेस्ट पेपर में डिस्कस करूंगा। इस प्रश्न को पढ़िए और क्या कह रहा है, अमोघ वर्ष एक प्रसिद्ध शासक था और उसने कौन सी किताब लिखी। किताब पूछी जा रही है, अमोघ वर्ष प्रथम की पुस्तक पूछी जा रही है। गीत गोविंद है, जीवक चिंतामणि है, कविराज मार्ग है और प्रश्नोत्तर मलिका है। आप, मुझे उम्मीद है इस प्रश्न को आसानी से कर पाएंगे क्योंकि बड़ा कॉमन प्रश्न है। ये पता ही है आपको कि गीत गोविंद जयदेव की रचना है, ये तो क्लियर हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये अमोघवर्ष की रचना नहीं है, ये जयदेव की रचना है, ठीक है। जीवक चिंतामणि ये भी नहीं है, ये संगमकालीन महाकाव्य है और इसके लेखक हैं तिरुक्कदेवर। ये बात भी क्लियर हो रही, इसका मतलब ये भी नहीं है। लेकिन हाँ, कविराज मार्ग और प्रश्नोत्तर मलिका अमोघवर्ष की रचनाएं हैं। कविराज मार्ग और प्रश्नोत्तर मलिका अमोघवर्ष की रचनाएं हैं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए तीन और चार विकल्प कहाँ पर हैं, तो तीन और चार विकल्प ये है, सी वाला विकल्प। और काफ़ी लोगों ने सही जवाब भी दिया है। मैं थोड़ा सा यहाँ पर एक बात और बता दूं, ध्यान रखिएगा, ये साउथ इंडिया से ही जुड़ा हुआ प्रश्न है क्योंकि कभी कभार अक्सर करके आया है। जीवक चिंतामणि तिरुक्कदेवर, और एक तिरुकुरल है, तमिल साहित्य की बाइबल कही जाती है और इसके रचनाकार हैं संत तिरुवल्लुवर। ध्यान रखिएगा, तिरुकुरल इसके रचनाकार हैं संत तिरुवल्लुवर, ये भी ठीक है। एक पुस्तक तमिल व्याकरण की पुस्तक है, प्राचीनतम पुस्तक तोलकाप्पियम, तो इसके रचनाकार तोलकाप्पियर ऋषि हैं।
याद रखिएगा भाई, तोलकाप्पियर ऋषि हैं, याद रखिएगा, क्योंकि ऐसे ही है जीवक चिंतामणि, तिरुक्कदेवर, तिरुकुरल, तिरुवल्लुवर, तोलकाप्पियम, तोलकाप्पियर, तो ये नाम इतने कॉमन हैं अक्सर करके अगर एक जैसे विकल्प हों तो परीक्षा भवन में हमारा दिमाग काम नहीं करता है और हड़बड़ी करते हैं हम लोग, इसको ध्यान रखिए। और अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। Question number four modern India से है। आप देखिए, लाला लाजपत राय के समाचार पत्र पंजाबी की भाषा क्या थी? पंजाबी की भाषा पंजाबी है, उर्दू है, गुजराती है या फिर अंग्रेजी है। बहुत जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है और मैं बता रहा हूँ आपको उर्दू है। किसी भी दशा में पंजाबी को मत चुनिएगा, इसमें बहुत एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये बता देता हूँ कि लाला लाजपत राय की एक पुस्तक है अनहैप्पी इंडिया, दुखी भारत, अनहैप्पी इंडिया, ठीक है, याद रहेगा। लाला लाजपत राय की एक पुस्तक भी मैंने आपसे डिस्कस करी है, अनहैप्पी इंडिया, और समाचार पत्र उनका जो पंजाबी है उसकी भाषा उर्दू है। और हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न भी मॉडर्न इंडिया से सरल प्रश्न है, कंफ्यूजन की स्थिति हमेशा रहती है। मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन थे? जवाब केवल एक ही है, आगा खान, लियाकत अली खान, सलीमुल्लाह खान, मोहम्मद अली जिन्ना। तो जवाब केवल एक ही है इसमें, और वो है ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खान। ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खान, ध्यान रखिएगा, सलीमुल्लाह खान ही जवाब सही है। कभी कभार ये प्रश्न ऐसे भी आया है जब सलीमुल्लाह खान विकल्प में नहीं है, और जब सलीमुल्लाह खान विकल्प में नहीं है तब फिर आपके पास मजबूरी में एक विकल्प चुनने को रह जाता है, और तब आप चुन सकते हैं आगा खान को। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न भी मॉडर्न इंडिया से है और कह रहा है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू की पराजय के पश्चात अंग्रेजों ने टीपू के परिवार को कहां पर बंधक बना लिया? टीपू के परिवार को कहां पर बंधक रखा गया? चार विकल्प हैं, कोयम्बटूर है, मदुरई है, वेनाड है और वेल्लोर है। जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब दीजिए और बिल्कुल जवाब दीजिए फटाफट। हाँ बिल्कुल ठीक है, और सही जवाब है इसमें वेल्लोर। बाकी चीज़ें आपको पता है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू युद्ध करता हुआ मारा गया और वेलेजली लिखता है, वेलेजली लिखता है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद वेलेजली ने लिखा है कि आज पूर्व का साम्राज्य मेरे कदमों में पड़ा है। यह ध्यान रखिएगा, ये स्टेटमेंट कई बार आया है, पूर्व का साम्राज्य मेरे कदमों में पड़ा है। ठीक है, याद रखेंगे। और एक स्टेटमेंट जो हमेशा रिपीट हुआ है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से, वो कॉर्नवालिस का है। हमने अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए बगैर शत्रु को पंगु कर दिया है। हमने अपने मित्रों को शक्तिशाली बनाए बगैर शत्रु को पंगु कर दिया है। कॉर्नवालिस, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, ये दोनों स्टेटमेंट याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, सत्तावन के महासंग्राम का प्रश्न है, सरल प्रश्न है, सभी लोग सही करेंगे। सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम के सरकारी इतिहासकार कौन हैं? S B Chaudhuri, V D Savarkar, S N Sen या फिर आर सी मजुमदार। तो इसमें सही जवाब है एस एन सेन, सुरेंद्रनाथ सेन। ध्यान रखिएगा, इनकी पुस्तक है 1857 सुरेंद्रनाथ सेन, ये इनके सत्तावन के विद्रोह के सरकारी इतिहासकार यही हैं। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी कई कई बार आया है। दो प्रश्न अब मैं आगे डिस्कस नहीं करूंगा कि वो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किसने कहा, तो विनायक दामोदर सावरकर ने कहा। ये प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम था, ना तो राष्ट्रीय था, ना तो स्वतंत्रता संग्राम था, आरसी मजुमदार सर ने कहा। ये सारी बातें मैंने कई बार डिस्कस करी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, समाचार पत्रों से जुड़ा हुआ अगला प्रश्न, इंडियन मिरर का संपादन किसने किया? केशव चंद्र सेन, राजा राममोहन रॉय, हेनरी डेरोजियो या फिर Devendra Nath Tagore? Indian Mirror, okay, जवाब दीजिए जल्दी से। और सही जवाब है केशव चंद्र सेन। ठीक है, इंडियन मिरर कई बार रिपीट होने वाला प्रश्न है। और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ राजा राम मोहन रॉय के बारे में दो बातें और बता देता हूँ। उर्दू का पहला समाचार पत्र राजा राम मोहन रॉय ने शुरू किया। उर्दू का प्रथम अखबार या समाचार पत्र, आप जो भी कह लीजिए, समाचार पत्र लिखने में टाइम लगेगा, मैं अखबार लिख रहा हूं, और वो है जाम ए जहानुमा। ध्यान रखिएगा, जाम ए जहानुमा ये उर्दू का प्रथम अखबार है, ये राजा राममोहन राय ने शुरू किया। और फारसी का भी प्रथम अखबार, ये ध्यान रखिएगा, फारसी का प्रथम अखबार का नाम बताइए, फारसी का प्रथम अखबार, वो भी राजा राममोहन राय हैं, और उस अखबार का नाम है मिरात उल अखबार। ठीक रहेगा, कई बातें मिल गई। मुझे लगता है लगातार पढ़ते पढ़ते आपका उत्साह कम भी हो जाता है कभी-कभी। इस उत्साह में कमी मत आने दीजिए और पढ़ाई को बर्डन करके करिए मत। ये बार-बार आपसे कह रहा हूँ, आराम से पढ़िए, चीज़ों को बहुत रिलैक्स मोड में अपने दिमाग में आने दीजिए। हड़बड़ी हमेशा गलती करवाएगी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न भी समाज सुधार आंदोलन से है और वो कह रहा है कि पश्चिमी भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत कौन है।
ठीक है, महागोविंद रानाडे हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती हैं, गोपाल कृष्ण गोखले हैं और स्वामी विवेकानंद हैं। चार विकल्प हैं, जवाब आपको पता है, बिल्कुल ठीक है, और वो हैं महागोविंद रानाडे। और मैं याद कर पा रहा हूँ इन्हें, मुझे बताइए महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा गया है क्या? इन्हें महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा गया है, so far as I remember. आपको ये भी पता है कि ये गोखले के राजनीतिक गुरु थे। ये सारे प्रश्न छोटे-छोटे प्रश्न हैं और गलत हो जाते हैं। अब गलत नहीं होंगे, सारी जुड़ी हुई बातें मैं आपको बता रहा हूँ। गोखले के राजनीतिक गुरु महागोविंद रानाडे। क्लियर हो रहा है? आगे बढ़ते हैं। भारत की आज़ादी से जुड़ा हुआ अगला दसवां प्रश्न देखिए। ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने भारत में ब्रिटिश शासन के अंत की ऐतिहासिक घोषणा किस तिथि को की? 9 दिसंबर 1946, 16 अगस्त 1946, 20 फरवरी 1947 या फिर 3 जून 1947। जवाब आपको पता है? हाँ बिल्कुल पता है, बिल्कुल ठीक है। और सही जवाब है 20 फरवरी 1947, बिल्कुल ठीक है। और आपको ये भी पता है कि 16 अगस्त 1946 मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस डायरेक्ट एक्शन डे मनाया। बहुत हिंसा फैली, इसी को कहा गया है डायरेक्ट एक्शन डे। ध्यान रखिएगा, ये तिथि भी अक्सर करके पूछी जाती है और मुझे लगता है कि इन सब प्रश्नों को हटाना चाहिए। 3 जून आपको पता है माउंट बेटन योजना, 3 जून, ठीक है। तो तीन चार प्रश्न यहाँ से भी मिल रहे हैं और हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न मुगल भारत से, हुमायूं ने किस इतिहासकार को अमीर उल अखबार की उपाधि दी है? और शायद ये प्रश्न मैंने पिछले लेक्चर में भी डिस्कस किया है कि हुमायूं ने किसी इतिहासकार को अमीर उल अखबार की उपाधि दी है। मिर्जा हैदर दुगलात हैं, नहीं है। खवान दमीर बिल्कुल सही है और बाकी चीज़ें गलत हैं। तो इसमें सही विकल्प है खवान दमीर, बहुत एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, मैं आपसे दो सूचनाएं डिस्कस कर रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा जल्दी से, आपके सामने है। और खवान दमीर ने हुमायूं की तुलना सिकंदर से की है, ये ध्यान रखिएगा। खवान दमीर, ये बहुत ज़रूरी बात है। सिकंदर आज़म की उपाधि देता है वो उसे, हुमायूं को देता है, ये ध्यान रखिएगा। हुमायूं इसे अमीर उल अखबार की उपाधि देता है और ये हुमायूं को सिकंदर आज़म कहता है। और खुदा का साया, बहुत इंपॉर्टेंट बात आ गई। और ये ध्यान रखिएगा, मिर्जा हैदर दुगलात बाबर का चचेरा भाई था और इसकी पुस्तक भी पूछी गई है, तारीख रशीदी, और इसी ने हुमायूं को अफीमची घोषित किया है। वो कहता है कि अफीम खा के वो हमेशा पड़ा रहता है, तो ध्यान रखना चाहिए। हैदर दोगलात हुमायूं को अफीमची कहता है और खवांद अमीर उसको सिकंदर आजम और खुदा का साया घोषित करता है। और आइए देखते हैं अगला प्रश्न। फाइनली आज की ब्रह्मास्त्र टेस्ट सीरीज का अंतिम प्रश्न, बेहतरीन प्रश्न है, नेट का प्रश्न है। देखिए, अकबर के काल में मक्का जाने वाले शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? मक्का जाने वाले शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? वो फैजी हैं, गलत है। हमीदा बानू बेगम है, गलत है। गुलबदन बेगम है, हाँ बिल्कुल ठीक है, गुलबदन बेगम है। ध्यान रखिएगा, जो मक्का शिष्टमंडल गया है उसका नेतृत्व गुलबदन बेगम ने किया था। और आज के 12 प्रश्नों में भी हमेशा की तरह आपने लगभग 35-40 प्रश्न हल किए हैं। और हमेशा की तरह मैं आपको ये सूचना दे रहा हूँ, एक मेरी बुकलेट प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत के महत्वपूर्ण अध्यायों को कवर करते हुए, जो परीक्षोपयोगी टॉपिक हैं उनको कवर करते हुए महत्वपूर्ण जानकारियों का संकलन है इस बुक में। आप चाहें तो इस बुक को अपनी इच्छा से मंगा सकते हैं। आपको ध्यान रखना चाहिए कि ये बुक किसी भी तरह से किसी बुक का पर्याय नहीं है, ये केवल एक रिविजनरी बुक है जिसमें केवल महत्वपूर्ण सूचनाएं संकलित करके इसको परीक्षोपयोगी बनाने का प्रयास किया गया है। फिलहाल आज की टेस्ट सीरीज को समाप्त कर रहा हूं। हो सकता है आने वाले 2 या 3 दिन में आपसे यूट्यूब पर मुलाकात ना कर पाऊं। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए।